नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute पर। और दोस्तों, आप सभी के लिए जो है तेईस तारीख का जो एग्ज़ाम हुआ था पीछे, उसका जो है आंसर की लेके आए हैं और आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए जो है अपने यहाँ पर सॉल्व करके बताने वाले हैं कि इस क्वेश्चन पेपर के अंदर जो है technical के जो क्वेश्चन थे उनके किस किस टाइप से क्वेश्चन के आंसर दिए गए थे, ताकि अभी जो आगे आने वाली जो Technical Helper की भर्ती है उसके रिगार्डिंग आपको इसका थोड़ा सा बेनिफिट हो सके। क्योंकि आपको पता है कि लगभग जो क्वेश्चन है वो आपके रिपीट हो सकते हैं, क्योंकि वही कंपनी एग्जाम करवा रही है जो पिछली बार एग्ज़ाम करवाई थी। तो हो सकता है कि क्वेश्चन रिपीट हो जाए, तो पिछले जो अगर क्वेश्चन पेपर आप कवर करके जाएंगे तो आपको बेनिफिट होने वाला है। तो इसीलिए आपके लिए जो है ये एक सीरीज़ लेके आए जिसके अंदर जो है आपका तेईस तारीख का जो एग्ज़ाम हुआ था मॉर्निंग शिफ्ट का, उसके अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो आपके लिए लेके आए हैं। तो उम्मीद करूँगा कि ये आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहने वाले हैं। तो आप जो है अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी इसका फ़ायदा हो सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर आपके लिए जो पहला क्वेश्चन है वो देखिए क्या रखा गया था। तो पहले क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया था कि वेरिएबल कैपेसिटर में इस्तेमाल होने वाला डाइइलेक्ट्रिक पदार्थ आमतौर पर कौन सा होता है, यानी कि जो आपका वेरिएबल कैपेसिटर होता है उसके अंदर डाइइलेक्ट्रिक जो पदार्थ है वो कौन सा यूज करते हैं। तो यहाँ पर पॉलीप्रोपाइलीन, हवा, सेरामिक, टेफ्लॉन या पॉलीस्टायरीन जो है आपको पांच ऑप्शन दिए गए थे। तो आपको पता होगा कि जो वेरिएबल कैपेसिटर है उसके अंदर डाइइलेक्ट्रिक पदार्थ जो है वो आमतौर पर हम लोग दो यूज़ करते हैं दोस्तों। पहला जो यूज़ करते हैं वो आपका ऑयल यूज़ करते हैं और दूसरा जो है एयर यूज़ करते हैं। तो आपका यहाँ पर जो आपका ऑप्शन में दिए गया था वो एयर दिया गया था, यानी कि हवा जो है वो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला था। अगर हवा नहीं होती तो इस जगह पे आपको दूसरा ऑप्शन क्या देखने को मिलता था, ऑयल मिलने वाला था। तो अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे दिया गया है कि 250 वोल्ट मूल्यांकित जो है वोल्टेज है उसके ऊपर जो है 500 वाट और 200 वाट के दो बल्ब जो है वो लगे हुए हैं, उनका प्रतिरोध अनुपात क्या होगा। यानी कि आपके पास जो है P की वैल्यू दे रखी है, एक की P की वैल्यू दे रखी है और दूसरी P की वैल्यू दे रखी है, और आपका दोनों का जो है R का अनुपात पूछा है। तो दोनों का जो रेजिस्टेंस का अनुपात है आपको पता होगा कि अगर मैं बात करूं दोनों का जो रेजिस्टेंस होगा वो असल में क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है, यानी कि यहाँ पर R2 हो जाएगा और यहाँ पर जो है R1 के लिए यूज होने वाला है, यानी कि 500 की जो वैल्यू है वो R2 के लिए और जो है 200 की वैल्यू है वो आपकी R1 के लिए यूज होने वाली है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर 500 और जो है यहाँ पर 200, तो इस जगह पे अगर 500 और 200 की वैल्यू रखते हो तो 200 और 500 को काटेंगे तो आर वन और आर टू का अनुपात क्या हो जाएगा, तो दो अनुपात पाँच हो जाएगा। यानी कि इसका जो राइट आंसर क्या दे रखा है इसने, यहाँ पर दो अनुपात पाँच होगा, क्योंकि असल में पावर और रेजिस्टेंस का जो है अनुपात पूछा था, पावर की वैल्यू दे रखी थी और इसमें रेजिस्टेंस का अनुपात पूछा था, वोल्टेज दे रखा था आपको। अब देखिए यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन के अंदर क्या दिया गया आपको, तो तीसरे क्वेश्चन में दिया गया है कि किसी कंडक्टर यानी कि किसी चालक में किसकी वजह से इलेक्ट्रिक करंट गुजरने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है। तो आपको ऑप्शन दिए गए थे रिएक्टेंस, इंपिडेंस, कैपेसिटेंस, रेजिस्टेंस या फिर इंडक्टेंस। तो आपको पता होगा कि जो हीट का फॉर्मूला है वो क्या होता है, H बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है, H बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है। तो इसमें जो है किसकी बात हो रही है, तो हीट की जब भी बात आ रही है तो यहाँ पर रेजिस्टेंस का बात आ रही है, यानी कि आर जो है उसकी बात आ रही है। तो इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा, H बराबर आई स्क्वायर आर टी के थ्रू यहाँ पर रेजिस्टेंस जो है उसकी वजह से इलेक्ट्रिक करंट गुजरने से एक चालक में क्या होती है, उष्मा पैदा होती है दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा डिवाइस जो है चुंबकीय फील्ड में के रूप में ऊर्जा संग्रहित करता है, यानी कि चुंबकीय जो फील्ड के रूप में ऊर्जा संग्रहित जो है इनमें से कौन सा करता है। तो आपको पता होगा कि जो चोक या फिर जो कॉइल होती है दोस्तों वो ऊर्जा संग्रहित करती है, क्योंकि असल में आपको पता होगा एक फॉर्मूला जो है एनर्जी स्टोर का एसी थ्योरी के अंदर आपको पढ़ाते हैं हम लोग, जिसके अंदर बोलते हैं कि एक बटे में दो एल आई की स्क्वायर, एक बटे में दो एल आई की स्क्वायर जो है वो इसका फॉर्मूला रहता है। इसका मतलब एक जो कॉइल होती है या जो चोक होती है उसमें ऊर्जा भंडारण होता है। तो रेजिस्टेंस, कैपेसिटर, ट्रांजिस्टर या रेक्टिफायर इसका राइट आंसर नहीं होगा। एक इंडक्टर यानी कि एक कॉइल जो है उसके अंदर अगर मैं बात करूँ चुंबकीय फील्ड के रूप में यहाँ पर ऊर्जा संग्रहित होती है दोस्तों। यहाँ पर आपका अगर दे रखा होता कैपेसिटर का जिक्र होता तो यहाँ पर आपके अंदर जो है आवेश के रूप में ऊर्जा संग्रहित होती दोस्तों। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है कि जो फ्यूज होता है, जो फ्यूज होता है उसकी वायर का मूल्यांकन किसके रूप में किया जाता है, यानी कि फ्यूज की जो वायर होती है उसकी रेटिंग जो है वो किस रूप में ली जाती है, एम्पियर घंटा में ली जाती है, एम्पियर वोल्ट में ली जाती है, के डब्ल्यू एच में ली जाती है, एम्पियर में ली जाती है या के वी एच में ली जाती है। तो यहाँ पर आपको पता होगा कि जो आपका फ्यूज वायर होता है दोस्तों उसकी जो रेटिंग होती है वो अपने जो है एम्पियर के अंदर लेते हैं, यानी कि फ्यूज वायर की जो रेटिंग होती है वो एम्पियर के अंदर लेते हैं। जैसे अपने बोल देते हैं कि 20 एम्पियर का फ्यूज है, 30 एम्पियर का फ्यूज है, इस तरीके से एम्पियर के अंदर इसकी जो रेटिंग होती है वो अपने लेते हैं। और असल में जो फ्यूज की जो रेटिंग होती है वो अपने 1.5 गुना होती है दोस्तों, किसका, तो लोड करंट का, यानी कि लोड करंट का 1.5 गुना जो है फ्यूज की रेटिंग होती है दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है आपसे पूछा गया है कि असल में किसी सर्किट में 33 ओम का रेजिस्टेंस 2 एम्पियर की करंट ले रहा है तो पूरे रेजिस्टेंस का वोल्टेज कितना होगा? यानी कि जो यहाँ पर एक परिपथ है जिसके अंदर 33 ओम का प्रतिरोध लगा हुआ है और 2 एम्पियर की करंट ले रहा है तो वोल्टेज कितनी होगी? तो आपको ओम के नियम से सूत्र एक जो है याद होगा, V बराबर में I R, V बराबर में I R आपको एक फॉर्मूला याद होगा, यानी कि यहाँ पर 2 एम्पियर की ये करंट ले रहा है और प्रतिरोध कितने ओम का है तो 33 ओम का है, यानी कि इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, छियासठ वोल्ट। तो छियासठ वोल्ट किसी ऑप्शन में दिया हुआ है क्या आपको? तो जी हाँ, यहाँ पर आपका जो सी ऑप्शन है उसके अंदर दिया गया है छियासठ वोल्ट, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा छियासठ वोल्ट। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया है, तो इनमें से कौन सा कथन एक सीरीज और समांतर सर, डीसी सर्किट दोनों के लिए सही है? यानी कि इनमें से कौन सा कथन जो है वो आपका एक सीरीज और समांतर डीसी के जो सर्किट होते हैं उनके लिए सही है। तो एलिमेंट में अलग-अलग करंट होते हैं, इसके अंदर करंट संयोजक होते हैं या वोल्टेज संयोजक होते हैं या पावर संयोजक होते हैं। यानी कि इसमें बोला गया है कि जो सीरीज और समांतर का परिपथ है ना, उसके अंदर एलिमेंट में अलग-अलग करंट होते हैं, यानी कि अलग-अलग करंट होते हैं दोनों में। तो जी नहीं, सीरीज में जो करंट होता है वो सेम होता है और समांतर में अलग-अलग होता है, तो दोनों के लिए सही नहीं है ये। करंट जो है वो संयोजक होते हैं, तो असल में सीरीज में तो जो है करंट जो है सेम होता है, लेकिन पैरेलल जो है उन दोनों के अंदर अलग-अलग होते हैं। अगर मैं बात करूं वोल्टेज संयोजक होते हैं, तो वोल्टेज जो है वो आपके जुड़ते नहीं है, वोल्टेज आपके जो है केवल और केवल सीरीज में जुड़ते हैं, समांतर में तो सेम होते हैं। इसके बाद में पावर जो है वो संयोजक होते हैं या ए व बी दोनों। तो पावर जो होती है दोस्तों वो डीसी का परिपथ हो जिसके अंदर सीरीज का हो या फिर समांतर का हो, दोनों में ही अपने जो पावर के लिए फॉर्मूला यूज करते हैं वो पी टी बराबर में पी वन प्लस में पी टू यूज करने वाले हैं, यानी कि पावर जो है वो आपके जुड़ने वाली होती है हमेशा। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि पावर जो है वो आपस में हमेशा जुड़ती है, चाहे तो वो सीरीज का परिपथ हो या समांतर का परिपथ हो। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया है कि अगर 0.2 ओम का प्रतिरोध के एक वायर कंडक्टर की लंबाई को दुगनी कर दी जाए, यानी कि 0.2 ओम के प्रतिरोध के एक वायर है तो उसके चालक की अगर लंबाई को मैं दुगनी कर दूं तो उसका प्रतिरोध जो है वो खाली स्थान हो जाएगा। भाई प्रतिरोध कितना हो जाएगा, तो देखो आपका जो लंबाई है उसके साथ में प्रतिरोध का क्या फॉर्मूला होता है, तो आपको अगर याद है तो करवाया हुआ है क्लास के अंदर, आपको बहुत ईजी तरीके से करवाया हुआ है। जो प्रतिरोध होता है वो लंबाई के समानुपाती होता है सीधा, यानी कि प्रतिरोध जो है वो लंबाई के समानुपाती रहने वाला है। अगर प्रतिरोध लंबाई के समानुपाती रहेगा तो इसका मतलब अगर 0.2 से प्रतिरोध जो है वो आपका उसकी लंबाई दुगनी होगी तो असल में प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, दुगना हो जाएगा। तो इसका मतलब पहले 0.2 था, अब दुगना होकर कितना हो जाएगा, 0.4 हो जाएगा। सिंपल सी बात है। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया है कि अगर एक कांच की छड़ और रेशम के कपड़े के टुकड़े को एक साथ रगड़ा जाता है, अगर एक कांच की छड़ और रेशम के कपड़े को एक साथ जो है रगड़ा जाता है तो कांच की छड़ को खाली स्थान को रेशम के कपड़े में हस्तांतरित करती है, तो किसको हस्तांतरित करती है, ये आपसे क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों, जो आपका प्रोटॉन होता है और जो आपका न्यूट्रॉन होता है, ये तो दोनों जो चीज़ें होती है ये आपकी नाभिक में रहती है। तो आपकी जो एक जगह से दूसरी जगह पे जो चीज़ जाती है वो आपका होता है इलेक्ट्रॉन, यानी कि इलेक्ट्रॉन को वो क्या करता है, एक स्थान से दूसरी जगह पे भेजता है। यानी कि इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों, बी रहने वाला है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि एक ही विद्युतीय प्रतिरोध के लिए एक समान अनुप्रस्थ काट वाले एक कॉपर कंडक्टर की तुलना में एक एल्यूमिनियम कंडक्टर का वजन खाली स्थान होता है। यानी कि एक विद्युतीय प्रतिरोध के लिए एक समान अनुप्रस्थ काट वाले एक कॉपर कंडक्टर की तुलना में एल्यूमिनियम कंडक्टर का वजन जो है वो कितना होगा दोस्तों, ये पूछा गया है। तो असल में एल्यूमिनियम जो होता है दोस्तों उसकी जो चालकता होती है वो तो आपकी इकसठ परसेंट होती है, यानी कि यहाँ पर अगर चालकता का पूछा होता तो वो आपका इकसठ परसेंट होता, लेकिन जो वजन होता है दोस्तों, वजन आपका कितना होता है, पचास परसेंट होता है। यानी कि आपका वजन पूछा गया है कॉपर कंडक्टर की अपेक्षा, तो वजन जो है वो पचास परसेंट होगा, और चालकता पूछ लिया होता तो यहाँ पर कितना होता, यहाँ पर इकसठ परसेंट होता। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया है कि एक नारंगी नारंगी काला भूरा बैंगनी रंग का एक प्रतिरोध है, यानी कि एक वायर वाउंड जो है आपका प्रतिरोध है जिसके ऊपर आपके अलग अलग कलर की पट्टियां बनी हुई है, जिसमें आपके कलर नारंगी नारंगी है, काला भूरा और बैंगनी कलर है। तो आपको एक जो है वो याद होगी जिसके अंदर आपको बताया हुआ है बेबी रोए। तो इसमें देखो ये जो है जीरो एक दो तीन चार पे चलने वाले हैं। तो सबसे पहले इसने बोला है कि नारंगी, तो नारंगी जो है वो कितने नंबर पे आता है, तो यहाँ पर जीरो एक दो तीन और चार, तो नारंगी कितने नंबर पे आने वाला है, तो तीन तीन इंटू में इसने बोला है ब्लैक, तो असल में दस की पावर जो है वो आपका होता है जीरो। तो यहाँ पर असल में होना चाहिए इसका जो राइट आंसर है वो तैंतीस ओम। तो इसने जो आपका आंसर मान रखा है वो तीन पॉइंट तीन किलो ओम मान रखा है, लेकिन इसका जो राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों वो होना चाहिए तैंतीस ओम दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि नीचे दिया गया चित्र इनमें से किसका मानक संकेत है, यानी कि नीचे दिया गया जो चित्र है वो किसका संकेत आपको दिखाया गया है। तो ये जो चिन्ह दिखाया गया दोस्तों ये आपका दिखाया गया एलडीआर का, यानी कि लाइट डिपेंड रजिस्टर का, यानी कि आपको यहाँ पर जो सिंबल दिया गया है वो किसका है, तो लाइट डिपेंड रजिस्टर का है। अगर आपको सिंबल की प्रॉपर वीडियो चाहिए तो मेरे इसी चैनल के ऊपर आपको छः पार्ट जो है वो मिलने वाले हैं, जिसके अंदर आपको छः पार्ट के अंदर पूरे के पूरे जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट 120 सिंबल जो है वो हमने कवर करने की कोशिश की है। आप अगर वो 120 क्वेश्चन के जो सिंबल है वो कवर कर लेते हो तो आपके पेपर के अंदर उसमें से बाहर जो सिंबल है वो नहीं जाने वाला है, तो ज़रूर उनको देखिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं वो। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपके क्या पूछा गया है कि एक बंद सर्किट में बैटरी के दो टर्मिनलों के बीच विभव के अंतर को बैटरी का खाली स्थान कहा जाता है। एक बंद सर्किट में बैटरी के दो टर्मिनलों के बीच विभव के अंतर को बैटरी का क्या कहा जाता है, तो ईएमएफ कहा जाता है, टर्मिनल वोल्टेज कहा जाता है, चार्ज कहा जाता है, पावर कहा जाता है या कंडक्टेंस कहा जाता है। तो यहाँ पर जो है आपका दोस्तों जो बैटरी जो होता है उसका क्या कहा जाता है उसको, तो विभवांतर, यानी कि दो टर्मिनलों के बीच विभव के अंतर यानी कि विभवांतर की बात हो रही है। तो असल में टर्मिनल वोल्टेज जो है वो आपकी बंद परिपथ में होती है और ईएमएफ जो होता है दोस्तों वो आपका नो लोड की कंडीशन में होता है, बिना लोड की कंडीशन में। तो इसने पूछा है कि एक बंद परिपथ, एक डीसी बंद परिपथ में बैटरी के टर्मिनलों के ऊपर बात हो रही है ना, तो बैटरी के टर्मिनलों की बात हो रही है और बंद परिपथ की बात हो रही है, तो हमेशा बंद परिपथ में जो है वो हमेशा कौन सी होगी, टर्मिनल वोल्टेज होगी। और अगर मैं बात करूं नो लोड की कंडीशन होती है उस कंडीशन में इसका राइट आंसर क्या होता दोस्तों, ईएमएफ होता। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया है कि एक रियोस्टेट का इनमें से कौन सा पहलू पोटेंशियोमीटर से अलग है, यानी कि पोटेंशियोमीटर से कौन सा पहलू इसका जो है एक रियोस्टेट का अलग है। तो इसमें कम वोल्टेज रेटिंग होती है, इसे उच्च वोल्टेज रेटिंग होती है, इनमें बड़ी संख्या में मोड़ होते हैं, बड़ी संख्या में टेपिंग की सुविधा देता है, तो सी व डी दोनों। तो यहाँ पर कौन सा अलग है ये पूछा है। तो अलग तो देखो दोस्तों ऊपर जो दो क्वेश्चन दे रखे हैं, एक की बोला है कम वाटेज का होता है, एक उच्च वाटेज का होता है, तो यानी कि कम वाटेज और उच्च वाटेज दोनों में से एक ही बात सही हो सकती है। तो यहाँ पर दोनों में से एक बात सही हो सकती है, तो आपको आंसर जो करना चाहिए हमेशा इन क्वेश्चन में से ही करना चाहिए, क्योंकि अब देखो नीचे वाले क्वेश्चन अगर कोई करके आया तो वो तो बहुत ही गलत करके आएगा। आपको हमेशा ऐसे क्वेश्चन देखने हैं जिसमें आपके क्वेश्चन के अंदर एक आंसर जो है गलत पूछ रखा है, तो दोनों में से एक गलत होगा, क्योंकि दोनों आपके एक कम बता रखा है और एक ज़्यादा बता रखा है, तो या तो ज़्यादा होगा या कम होगा, तो एक गलत होगा। तो इसमें से जो आपके रियोस्टेट होता है वो आपका पोटेंशियोमीटर की जो रेटिंग होती है वो आपकी रियोस्टेट से जो दोस्तों वाटेज रेटिंग जो है वो क्या होती है, उच्च होती है। ये क्वेश्चन जो है वो आपका गलत है, दोनों की जो वाटेज रेटिंग है उसमें कम होती है दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया कि किरचॉफ के करंट के नियम के अनुसार एक समूहित पैरामीटर सर्किट में किसी नोड से निकलने वाले करंट का बीजगणितीय योग खाली स्थान के बराबर होता है। यानी कि किसी संगम पर आने वाली धाराएं और जाने वाली धाराएं, आपको एक इस तरीके का अगर याद है तो इस तरीके का एक बता रखा होगा किरचॉफ का नियम जो है उसके अंदर, जिसके अंदर बोला गया होगा कि किसी संगम पर आने वाली धाराएं और जाने वाली धाराओं का बीजगणितीय योग जो है वो क्या होता है, शून्य होता है। तो बीजगणितीय योग कितना होता है यहाँ पर, शून्य होगा। तो इसका यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ए ऑप्शन जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया कि खालिस्तान एक स्थिर विद्युतीय फील्ड के विरुद्ध एक इकाई चार्ज को दो बिंदुओं के बीच स्थानांतरित करने पर किया जाने वाला कार्य है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि एक स्थिर विद्युत फील्ड के अंदर जो है आपका विरुद्ध में एक इकाई चार्ज को दो बिंदुओं के बीच में जो ट्रांसफर करने का जो काम है वो कौन करता है। तो यहाँ पर जो बल और जो करंट होता है उसके अंदर जो आपका देखो सिंपल सी बात है कि इसने पूछा है कि एक तार है, देखो इस तार में जो आपका यहाँ से करंट जो है भेजने का काम कौन करेगा, तो देखिए यहाँ पर वोल्टेज जो है वो आपका दबाव का काम करेगी और चलने का काम कौन करेगा, करंट करेगी, और रुकावट पैदा करने का काम कौन करेगा, प्रतिरोध करेगा। तो इसमें इसने जो क्वेश्चन पूछा है उसमें पूछा है कि असल में भेजने के लिए, स्थानांतरित करने के लिए जो आपका यहाँ पर कौन काम करता है, तो भेजने का काम कौन कर रहा है असल में, तो दबाव लगाने का काम कौन कर रहा है असल में, वोल्टेज कर रहा है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, वोल्टेज हो जाएगा दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा है कि इनमें से कौन सा डिवाइस एक वोल्टेज स्रोत के साथ सीरीज में दो रजिस्टरों वाला परिपथ बनाता है, यानी कि इनमें से कौन सा डिवाइस एक वोल्टेज स्रोत के साथ में सीरीज में दो प्रतिरोधों वाला एक सर्किट बनाता है। वोल्टेज डिवाइडर होता है, वोल्टेज मल्टीप्लायर होता है, वोल्टेज डबलर होता है, वोल्टेज फॉलोअर होता है या वोल्टेज रेगुलेटर होता है। तो दोस्तों ये एक इलेक्ट्रॉनिक्स का क्वेश्चन आ गया जिसके अंदर आपसे पूछा गया है कि असल में जो आपका वोल्टेज का एक स्रोत जो है दो सीरीज प्रतिरोधों वाला परिपथ कौन सा बनाता है, तो इसकी असल में वोल्टेज डिवाइडर जो है वो आपका इसका राइट आंसर होने वाला है। लेकिन इसके अलावा जो है वो कई चीज़ें और भी होती है, जैसे एमीटर बेस बायस विधि होती है, कलेक्टर टू बेस बायस विधि होती है, एमीटर बेस बायस या फिर सेल्फ बायस विधि होती है, जिसके अंदर ये जो सारे काम होते हैं। लेकिन दो प्रतिरोध वाला परिपथ किसके अंदर होता है, तो वोल्टेज डिवाइडर विधि के अंदर होता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा गया है कि कॉपर के एक परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? कॉपर के एक परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो देखिए यहाँ पर आपको दिया गया है चार, सोलह, बाईस, उनतीस या फिर चौंतीस। तो यहाँ पर जो है उनतीस जो है आपके तांबे के अंदर जो है इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है दोस्तों। और अगर आपसे पूछ लिया जाता कि असल में जो आपका एल्यूमिनियम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं तो यहाँ पर सोलह हो जाता। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछा गया है, इनमें से कौन सा घटक निश्चित डीसी को परिवर्तित डीसी में बदलता है? यानी कि इनमें से कौन सा घटक है जो निश्चित डीसी को परिवर्तित डीसी में बदल देता है? तो चॉपर होता है, रेक्टिफायर होता है, या फिर जो है साइक्लोक कन्वर्टर होता है, या फिर इन्वर्टर होता है, इनमें से कोई नहीं होता है। तो दोस्तों इसके अंदर जो है आपका चॉपर सर्किट जो है वो आपका निश्चित डीसी को यानी कि शुद्ध डीसी को परिवर्तित डीसी यानी कि पल्सेटिंग डीसी में चेंज कर देता है दोस्तों। ये भी एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि पावर इलेक्ट्रॉनिक शब्दावली में एससीआर का विस्तार क्या है? पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर एससीआर जो है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर जो है दोस्तों इसका पूरा नाम होता है दोस्तों। यानी कि इसके अंदर जो है एससीआर का पूरा नाम पूछा गया था कि सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर जो है वो आपका एससीआर का पूरा नाम होता है। कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। इसकी मैं आपके लिए एक पूरी की पूरी जो है प्रॉपर जितनी भी फुल फॉर्म है उनसे रिलेटेड एक अलग से प्रॉपर वीडियो जो है आपको मिलने वाली है इसी चैनल के ऊपर, जिसके अंदर आपको सारी की सारी फुल फॉर्म मिलने वाली है दोस्तों। और आगे के जो क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट क्लास के अंदर करवाने वाले हैं। तो आपको चाहिए अगर तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम जो है वो क्लास आपके लिए जल्द ही लेके आने की कोशिश ज़रूर करेंगे, क्योंकि अगर आपको बेहतर लगी है क्लास, आप चाहते हैं तो फिर हम आपके लिए मेहनत करें, अगर आपको चाहिए नहीं तो फिर मेहनत करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो अगर आपको क्लास जो है वो समझ में आ गई है और आपको जो है कॉन्सेप्ट बढ़िया लगे हैं तो उम्मीद करूंगा कि आपको जो है ये क्लास बेहतर लगी है तो आप अपने दोस्तों को भी दिखा रहे होंगे और साथ में वीडियो को लाइक कर दिया होगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आगे आने वाली जो क्लास रहेगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी से मिलने वाला है। बाकी अगर नेक्स्ट क्लास लेके आनी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, हम जल्द ही वो क्लास लेके आने की कोशिश जरूर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों।